नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आज की इस नई क्लास में। दोस्तों, ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली उन छात्रों के लिए जिनका एग्जाम 2022 में है, जो भी बीए के छात्र हैं उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम बहुत ही टॉप लेवल के क्वेश्चन आप लोगों को बताने वाले हैं, टॉप लेवल के क्वेश्चन और आंसर सहित। आप सभी को मालूम है कि नई शिक्षा नीति के अकॉर्डिंग वो सारे क्वेश्चन और आंसर होंगे जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल होंगे। हो सकता है कई क्वेश्चन आपके एग्जाम में रिपीट भी आप लोगों को देखने को मिलेंगे। तो बिना देरी के वीडियो में आगे बढ़ेंगे, आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना है, एक एक क्वेश्चन समझना है, एक एक आंसर जरूर समझना है, जिससे आप लोगों को काफ़ी हेल्प मिले। और भी बहुत सारी जानकारी इस चैनल के माध्यम से प्रोवाइड की जाती है, तो आप लोग चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, लेटेस्ट अपडेट मिलती रहेंगी। दोस्तों, मैंने दो दिन पहले वीडियो अपलोड की थी, उसमें मैंने अति लघुत्तरीय के हिंदी के, ठीक है, ये वीडियो होने वाली है बीए हिंदी मॉडल क्वेश्चन के बारे में। तो सभी मालूम है कि इस बार ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ना के सब्जेक्टिव यानी लिखित एग्जाम होगा इस बार, ठीक है। ये लिखित exam first year, second year, third year तीनों में होगा बीए के छात्रों के लिए, ठीक है। तो तीनों ईयर के छात्र इस वीडियो को देख सकते हैं कि इनकी सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। और मैंने पिछली वीडियो में शायद बारह तेरह क्वेश्चन और आंसर आपको बताए थे, तो आज भी उसी के नेक्स्ट सीरीज यानी कि नेक्स्ट हम स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चनों से, यानी बारह के बाद तेरह चौदह क्वेश्चन कुछ इंपॉर्टेंट नहीं थे, इसलिए मैंने सोलह नंबर क्वेश्चन से मैं स्टार्ट कर रहा हूँ जो कि इंपॉर्टेंट है। तो पहला क्वेश्चन है आज के इस वीडियो का, ठीक है, पहला क्वेश्चन है आज के इस वीडियो का सोलह नंबर पे आप देखेंगे, लिखा है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने किन कवियों को सच्चा, ठीक है, स्वच्छंदतावादी और किन्हें छायावादी कब माना है। तो आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, क्या देखने को मिल जाएगा उत्तर में लिखा है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने श्रीधर पाठक, राम नरेश त्रिपाठी, मुकुटधर पांडे आदि कवियों को सच्चा, ठीक है, सच्चा, ठीक है, स्वच्छंद, स्वच्छंदतावादी तथा प्रसाद पंत निराला और महादेवी को छायावादी कब माना है। यानी इस क्वेश्चन का मतलब है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी जो हैं उनके हिसाब से जो सच्चा, ठीक है, स्वच्छंदतावादी और छायावादी कवि कौन कौन से हैं, ठीक है, तो इन्होंने जो माना है छायावादी और, और स्वच्छंदतावादी कवि, उनके नाम निम्नलिखित हैं। आप लोगों का आंसर में ऐसे ही लिखना है। तो आचार्य राम शुक्ल, रामचंद्र शुक्ल जी के हिसाब से यानी इनके अकॉर्डिंग राम नरेश त्रिपाठी, मुकुंदर पांडे और श्रीधर पाठक, ये सभी जो कवि हैं ये हैं स्वच्छंद, ठीक है, स्वच्छंदतावादी और प्रसाद यानी कि जयशंकर प्रसाद, पंत, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, ठीक है, सुमित्रानंदन पंत, महादेवी वर्मा, और ये जो सब कवि हैं ये छायावादी के प्रमुख कवि हैं इनके हिसाब से, आचार्य रामचंद्र शुक्ल के हिसाब से। तो ध्यान में रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मैथिली शरण गुप्त किस युग के कवि हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ध्यान में रखिएगा, आपके एग्जाम में आ सकता है लघु उत्तरीय में या फिर ऑब्जेक्टिव कुछ क्वेश्चन वस्तुनिष्ठ यानी कि बहुविकल्पीय भी पूछे जा सकते हैं कई कई यूनिवर्सिटियों में, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा मैथिली शरण गुप्त जी जो है वो द्विवेदी युग के प्रमुख कवि हैं, इसलिए क्वेश्चन आप लोग का जो आंसर हो जाएगा द्विवेदी युग होगा, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इसी में है, लिखा है कि मैथिली शरण गुप्त का जन्म कब और कहाँ हुआ था। तो आंसर में आप लोगों को लिखना है कि मैथिली श्री मैथिली शरण गुप्त जी का जन्म, ठीक है, तीन अगस्त सन उन्नीस सौ सॉरी अट्ठारह सौ अट्ठारह सौ में हुआ था। अट्ठारह सौ छियासी को उत्तर प्रदेश के चिरगांव, ठीक है, चिरगांव झांसी में हुआ था, याद रखिएगा झांसी में हुआ था इनका जन्म, ठीक है, चिरगांव में, और जो झांसी है उसमें हुआ था, ठीक है, झांसी के चिरगांव में, उत्तर प्रदेश में ही, उन अट्ठारह सौ छियासी में तीन अगस्त को, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मैथिली शरण गुप्त की प्रमुख रचनाओं का नाम उल्लेख कीजिए, यानी कि मैथिली शरण गुप्त जी की जो मुख्य रचनाएं हैं उनके नाम लिखिए, आप लोग को लिखना है। तो यहाँ पर आप लोगों को मिल जा रहा है, लिखना है कि मैथिली शरण गुप्त जी की जो प्रमुख रचनाएं हैं या फिर इनकी जो प्रमुख कृतियां हैं वो निम्नलिखित हैं। तो आप लोगों को यहाँ पर लिख देना ऑप्शन करके या पॉइंट वाइज करके, जयद्रथ वध, रंग में भंग, भारत भारती, ठीक है, तिलोत्तमा, चंद्रहास, पात्रावली, पंचवटी, यशोधरा, साकेत, नहुस, ठीक है, कुलान, ठीक है, कुलान गीत, झंकार, पृथ्वी पुत्र, हरबला, विश्व, ठीक है, दे विश्ववेदना आदि। ये जो मैथिली शरण गुप्त जी की प्रमुख रचनाएं हैं जिनका नाम मैंने अभी आप लोगों को बताया। अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो इसमें से आप कुछ भी कृति याद रहें, जो कि कम से कम पाँच से छः तो याद ही रहना चाहिए, ठीक है, पाँच भी लिख देंगे तो आप लोगों को पूरे मार्क्स मिल जाएंगे, ये ध्यान में रखिएगा। तो कुछ ना रचनाएं तो आप पंचवटी, यशोधरा, साकेत, नहुष, ये तो आप लोग आसानी से याद कर लेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मैथिली शरण गुप्त को मंगला प्रसाद, ठीक है, मंगला प्रसाद पुरस्कार किस रचना पर मिला था? मैथिली शरण जी, जी को जो इनको पुरस्कारित किया गया था, ठीक है, मंगला प्रसाद पुरस्कार से, वो किस रचना से मिला था इनको, या किस रचना के माध्यम से इनको उसके सामने उसके योग्य बने? तो आप लोगों को आंसर में लिख देना है कि मैथिली शरण गुप्त को मंगला पुरस्कार उनकी साकेत नामक रचना पर मिला। तो यह याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि मैथिली शरण गुप्त जी को मंगला प्रसाद जो पुरस्कार है वो साकेत रचना करने पर मिला है, ठीक है, या मिला था, ऐसा भी क्वेश्चन लिख सकते हैं उसका आंसर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन इक्कीस नंबर लिखा है कि आपके पाठ्यक्रम में, यानी कि जो भी बीए के छात्र हैं फर्स्ट ईयर वाले, उनके पाठ्यक्रम में मैथिली शरण गुप्त जी की कौन-कौन सी कविता हैं या फिर संकलित हैं, कौन-कौन सी आपकी पाठ में, यानी कि आपकी जो लेसन है, जो बुक है, उसमें कौन-कौन सी रचनाएं हैं।
कविताएं हैं, सॉरी, ठीक, कविताएं हैं। तो आप लोगों का आंसर में लिख देना कि हमारे पाठ्यक्रम में मैथिली शरण गुप्त जी की पांच कविताएं संकलित हैं। नंबर एक जो है वो है मातृभूमि, दो नंबर है मेरी कुटिया में राजभवन मन भाया, तीसरी है वेदने तू भी भली बनी, और चौथा है दोनों और प्रेम पलता है, और जो पांचवा नंबर आप लोगों को मिल जाएगा वो है, ठीक है, दरसों परसों घन बरसों। ये इनकी प्रमुख रचनाएं हैं जो कि इन बी ए फर्स्ट ईयर में संकलित हैं, ठीक है, यानी कि पाठ्यक्रम में संकलित हैं। ओके, समझ में आ गया। इस क्वेश्चन इसी में हम पढ़ेंगे। लिखा है कि जयशंकर प्रसाद का आविर्भाव और तिरोभाव कब हुआ। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस तरह के क्वेश्चन आपके एग्जाम में रिपीटेड होते हैं और इस बार भी हो सकता है रिपीट हो जाए, तो ये याद रखिएगा। क्वेश्चन का आंसर लिखा है कि शिवपक्ष को साहित्य का मूला, ठीक है, धार मानकर चलने वाले द्विवेदी युग के, ठीक है, चरमोत्कर्ष, ठीक है, चरमोत्कर्ष के समय उपदेशात्मक रूप का निषेध कर प्रेम, सत्य और सौंदर्य के महत्व को प्रतिष्ठापित करने वाले जयशंकर प्रसाद का जन्म सन अठारह सौ नवासी माघ शुक्ल दशमी संवत 1946 को वाराणसी में हुआ और अल्प आयु में क्षय रोग के कारण वाराणसी में ही 15 नवंबर सन उन्नीस सौ सैंतीस को इनका निधन हो गया। तो यानी कि आविर्भाव तिरोभाव का मतलब ये हुआ कि इनका जन्म, ठीक है, कब हुआ, कहाँ हुआ, और तिरोभाव का मतलब ये हुआ कब इनका देहांत या फिर इनका निधन हो गया और कहाँ पर हो गया और किस वजह से हो गया। बस तिरोभाव में ये कर लिखना, आविर्भाव जन्म, तिरोभाव इनका निधन, यही है इसका मतलब। बहुत सारे छात्र कंफ्यूज हो जाते हैं कि क्वेश्चन आ गया है ये आविर्भाव और, ठीक है, तिरोभाव क्या है। तिरोभाव आप सभी को मालूम हो गया, आविर्भाव भी मालूम हो गया। अभी भी डाउट है तो कमेंट करिएगा, ठीक है। आविर्भाव जन्म का, तिरोभाव मृत्यु का। तो ये आंसर आप सभी को मालूम हो गया कि इनका जन्म, जयशंकर प्रसाद जी का जन्म सन अठारह सौ नवासी में हुआ था और संवत अगर लेंगे तो 1946 को हुआ था, ठीक है, वाराणसी में हुआ था। और अल्प यानी कि छः क्वेश्चन हो सकता है कि जो जयशंकर प्रसाद जी थे उनका जो मृत्यु है, निधन है, वो किस वजह से हुआ था, तो ये आप लोगों का आंसर में लिख देना है कि क्षय रोग के कारण ही उनका देहांत वाराणसी में ही, जन्म भी वहीं पर हुआ, मृत्यु भी वहीं पर हुई, पंद्रह नवंबर सन उन्नीस सौ सैंतीस को हो गया। हालांकि इनके जन्म के बहुत सारे मतभेद हैं, तो आप लोग इंटरनेट पर सर्च करेंगे तो कंफ्यूज मत होइएगा, यही रखिएगा जो मैं आपको बता रहा हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसी में, ठीक है, कि प्रसाद के काव्य संसार पर प्रकाश डालिए, यानी कि प्रसाद जी का जो काव्य, ठीक है, जो काव्य इनकी भाषा थी, ठीक है, काव्य जो इनका चरित्र था वो कैसा था, उसके संसार पर प्रकाश डालिए। काव्य एरिया में या फिर काव्य के क्षेत्र में, काव्य के क्षेत्र में इनका क्या योगदान रहा, उसके बारे में आप लोगों को लिखना है।
आंसर में मिल जाएगा, ध्यान से समझिएगा, हो सकता है आपको ब्लर दिख रहा हो, अगर आप लोग थोड़ा जो है पिक्सल यानी कि आप लोग जो आप लोग ट्रिपल जो यहाँ डॉट दिख रहे हैं आपके यूट्यूब पे, उस पर जाएंगे तो वहाँ पर आप लोग को फुल जो है, ठीक है, फुल कर लेना, तो वहाँ पर आप लोगों को पूरा सही से क्लियर क्लियर दिखने लगेगा, ठीक है, वहाँ पे जाइएगा। तो इसमें लिखा है कि हम जयशंकर प्रसाद की काव्य कृतियों के समग्र विकास को तीन चरणों में विभाजित करें तो पाएंगे कि चित्राधार, कानन, कुसुम, महाराणा का महत्व, करुणालय, प्रेम पथिक एवं झरना पहले चरण में आती हैं तथा कामायनी तीसरे चरण में लिखी गई है। चित्राधार में ब्रजभाषा की कविताएं संकलित हैं। कानन कुसुम की रचनाएं प्रायः इतिवृत्तात्मक है, वर्णा, ठीक है, इतिवृत्तात्मक है। महाराणा का महत्व या क्रांति अतुलकांत छांदों में लिखी गई है। प्रेम पथिक को भाव, ठीक है, भाव प्रविधि से विस्तार दिखाई देता है। झरना से छायावाद का आरंभ माना जाता है। आंसू प्रसाद जी की, प्रसाद जी का, ठीक है, अन्यतम विरह काव्य है। बिहार लहर में प्रसाद के अनेक प्रतिनिधि गीत संकलित हैं। तो इनका जो काव्य का क्षेत्र रहा है वो बहुत ही बढ़िया रहा है और इन्होंने बहुत सारी कविताओं की रचना की है। उनकी जो रचनाएं हैं, ठीक है, उनकी रचनाएं जो हैं वो तीन भागों में विभाजित की गई हैं, जो कि आप लोगों ने यहाँ पर देख ही पा रहे होंगे और मैंने आपको बताया भी। ये थोड़ा क्वेश्चन जो का आंसर जो आपको ब्लर दिख रहा होगा तो आप लोग को नेक्स्ट वीडियो में या फिर Telegram पे मैं पीडीएफ पूरा डाल दूंगा तो आप लोग आसानी से वहीं से डाउनलोड कर लेंगे और पढ़ लेंगे, समझ में आ जाएगा। यूट्यूब पे ब्लर दिख सकता है, ठीक है। बढ़ेंगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में इसी में थोड़ा और आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में कि कामायनी के सर्वा, ठीक है, सर्वार पूर्ण दर्शन नारी पुरुष का संपूर्ण चित्र और नवीन परिस्थितियाँ का व्यापक निरूपण है। याद रखिए कामायनी में सर्व, ठीक है, सर्वाग्र पूर्ण जीवन दर्शन नारी पुरुष का महत्वपूर्ण चित्र और नवीन परिस्थितियों का व्यापक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसी में, यानी कि तेईस के बाद चौबीस नंबर, ठीक है, यानी कि चौबीस नंबर क्वेश्चन पढ़ेंगे कि किस काव्यकृत पर प्रसाद जी को मंगला प्रसाद पारितोषिक प्रदान किया गया। अब यहाँ पर क्वेश्चन पढ़िएगा, कंफ्यूज मत होइएगा। मंगला प्रसाद पारितोषिक की बात हो रही है तो आंसर आप में आप लोगों को लिखना है कि प्रसाद जी के महाकाव्य कामायनी की, ठीक है, विशिष्टता को ध्यान में रखकर हिंदी साहित्य सम्मेलन प्रयाग ने उन्हें मंगला प्रसाद पारितोषिक प्रदान किया था। ध्यान में रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, महाकाव्य कामायनी, ठीक है, पर इन्हें मंगला पारितोषिक प्रदान किया गया था। बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन इसी में है कि प्रसाद की पहली रचना कब प्रकाशित हुई। जो जयशंकर प्रसाद की जो पहली रचना है वो किस सन में रची गई थी या किस सन में उसका प्रकाशन हुआ था, यानी कि लिखने के बाद वो कब प्रकाशित हुई। तो आप लोगों को आंसर मिल जाएगा। जयशंकर प्रसाद की जो पहली रचना है वो सन 1906 में भारतेंदु पत्रिका में कालाधर उपनाम से प्रकाशित हुई। ध्यान रखिएगा 1906 में भारतेंदु, ठीक है, भारतेंदु पत्रिका में कलाधर उपनाम से प्रकाशित हुई। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखिएगा, एग्जाम में रिपीट ही रिपीट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कामायनी किस युग की रचना है, इसका रचना वर्ष भी बताइए। तो कामायनी छायावाद की रचना है, इसकी जो रचना काल है यानी जिस जिस सन में रची गई थी उसका जो सन है वो 1936 है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है इसी में है कि वाराणसी के अंतिम सर्ग का नाम लिखिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो कामायनी के अंतिम सर्ग का नाम है आनंद सर्ग। ठीक है, याद रखिएगा, कामायनी के अंतिम सर्ग का नाम है आनंद सर्ग। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है इसी में 28 नंबर लिखा है कि आ, आपके पाठ्यक्रम में कामायनी का कौन-कौन सा सर्ग संकलित है। तो जो कामायनी का जो सर्ग संकलित है, ठीक है, हमारे पाठ्यक्रम में, वो कामायनी में जो छठा सर्ग, लज्जा सर्ग, ये सारे संकलित हैं बीए फर्स्ट ईयर के हिंदी पाठ्यक्रम में जो पाठ या लेसन है श्री जयशंकर प्रसाद का, उसमें याद रखिएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन इसी में हम देख लेंगे। लिखा है कि प्रसाद जी को, ठीक है, प्रसाद जी की कौन सी काव्यकृत उनके कवि जीवन की चरम उपलब्धि है। तो इसका आंसर आप लोगों को मिल जाएगा, कामायनी महाकाव्य प्रसाद जी की कवि जीवन की चरम उपलब्धि है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यानी कि अगर कामायनी की बात हो रही है तो वहाँ पर समझ जाइएगा जयशंकर प्रसाद ही रचनाकार हैं इस महाकाव्य के, ठीक है, इस रचना के या महाकाव्य के। इसी में नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सुमित्रानंदन पंत का जन्म कब और कहाँ हुआ था। तो सुमित्रानंदन पंत जी का जो जन्म है उस वो 20 मई 1900 में, ठीक है, 1900 ईस्वी में रविवार को अल्मोड़ा जनपद के कौसानी नामक ग्राम में हुआ था। सुमित्रानंदन पंत, इनका सरनेम भी यूज किया जाता है। हो सकता है कि आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए जहां पर सुमित्रानंदन ना लिख के पंत ही लिखा रहे, पंत का जन्म कहाँ हुआ था और कब हुआ था, तो आप समझ जाइएगा सुमित्रानंदन की बात ही हो रही है। आंसर में आप लोगों को लिख देना है कि 20 मई 1900 ईस्वी में रविवार को अल्मोड़ा जनपद के कौसानी नामक ग्राम में इनका जन्म हुआ था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पंत की, देखिए आपके सामने आ गया है ना इनका सरनेम लेकर क्वेश्चन। सुमित्रानंदन पंत की काव्य भाषा पर प्रकाश डालिए, काव्य के क्षेत्र में इनका क्या योगदान रहा, उन्होंने कौन कौन सी रचनाएं की हैं, उसके बारे में डिटेल में लिखना है। लिखा है कि पंत छायावाद के प्रमुख कवि हैं, याद रखिएगा, पहले आप लोगों को लिखना है पंत जी छायावाद के प्रमुख कवि हैं। पंत के व्यक्तित्व की तरह उनके काव्य की भाषा भी अद्भुत माधुर्य से युक्त है। इनकी भाषा को विशेष, इनकी इनकी जो भाषा है इसकी विशेषताएं निम्नलिखित हैं, जो कि आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी। पहली जो विशेषता है भाषा की वो है व्याकरण की स्वच्छता, ठीक है, स्वच्छंदता, स्वच्छंदता, याद रखिएगा। नेक्स्ट जो है भाषा चयन एवं शब्द विन्यास में नवीनता। नेक्स्ट है इसी में भाषा का शिष्ट परिष्कृत और कलापूर्ण प्रयोग।
ठीक है, अगला इसी में है लाक्षणिक वैचित्र का प्रदर्शन, और अगला है अवसरानुकूल ओज एवं प्रसाद गुण का प्रयोग। नेक्स्ट है यानी लास्ट है कि पित्रा, ठीक है, प्रीतात्मकता, या फिर आप इसको लिख पढ़ सकते हैं, ठीक है, प्रतीकात्मक शैली का प्रयोग, ठीक है, प्रतीकात्मक शैली का प्रयोग। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा, इनकी यही विशेषताएं हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन इसी में है कि पंत की कृतियों का नाम उल्लेख कीजिए, यानी कि जो पंत यानी सूर्यकांत त्रिपाठी ने, सॉरी सूर्यकांत कह रहे हैं, सुमित्रानंदन पंत की जो प्रमुख कृतियां हैं उनके नाम लिखना है पॉइंट वाइज करके, या कोमा या फिर जो भी आप लोगों को उचित लगे वो। आंसर में आप लोगों को लिख देना है कि काव्य संग्रह इनका जो है, इनकी जो पंत की रचनाएं वो निम्नलिखित हैं, और काव्य संग्रह लिख देना है कि उच्चवास वीणा, ग्रंथ पल्लव, गुंजन, युगांत, युगवाणी, गाम्या, स्वर्णधूलि, स्वर्ण किरण, मधुज्वाला, उमर खय्यम की रचनाओं का अनुवाद, युगपथ, उत्तरा, अंतिमा, वाणी, कला और बूढ़ा चांद, किरण, वीणा, ठीक है, पौ फटने से पहले, गीत हंस, लोकायतन महाकाव्य है इनका। तो ये रही पंत जी की प्रमुख काव्य कृतियाँ जिनके नाम मैंने आपको बताए। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, जो कि मैंने पंत, जयशंकर प्रसाद, मैथिली शरण गुप्त, ठीक है, इन सबसे संबंधित मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के आंसर आप लोगों को बताएं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिएगा, कोई क्वेश्चन कोई सुझाव है तो बेशक कमेंट करिए, किस सब्जेक्ट का मॉडल पेपर चाहिए कमेंट में भी करें, कमेंट भी डालें, और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram का चैनल का लिंक है उससे ज्वाइन हो जाइए, वहाँ पर ये पीडीएफ मिल जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।